Good morning my dear students. आज हम लोग राइटिंग बुक करेंगे। आज सैटरडे है, सैटरडे को हम लोग राइटिंग बुक करते हैं। राइटिंग बुक में capital and small letter book हम लोग करेंगे, इंग्लिश राइटिंग। उसके बाद से शब्द रचना भी हम लोग करेंगे, हिंदी बुक। शब्द रचना में भी सुंदर सुंदर लिखना है आप लोग को, सारे बिंदु को इसमें भी मिलाना होता है। और उसके बाद हम लोग ये कौन सा बुक है, ये है कलर बुक। कलर बुक भी हम लोग करेंगे, जो आप लोगों को बहुत मज़ा आता है कलर बुक करने में। तो आज हम लोग कलर बुक में क्या करेंगे पता है? आज हम लोग कलर बुक में ये मेढक को कलर करेंगे। मेढक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? फ्रॉग बोलते हैं। तो इसको आज हम लोग को कलर करना है। तो देखिए ये क्या बोल रहा है मेढक, सुनिए। Croaky frog wants to dance in rain, colour it before Croaky hides in a narrow lane. कह रहा है कि ये जो फ्रॉग है वो मैं वो डांस करना चाहता है, नृत्य करना चाहता है, और वो गली में छिप छुपना छुपने से पहले उसको हमको कलर कर देना है। तंग गली में छुपना चाह रहा है, उससे पहले आप सभी बच्चे को उसको पकड़ करके कलर कर देना है। और जहाँ जहाँ जो जो कलर बताया गया है उसी कलर से आपको इसको कलर करना है। खूब मज़े से कलर कीजिए, मस्ती से। देखिए जिस तरह से ये मस्ती से भाग रहा है, भागना चाह रहा है, छुपना चाह रहा है गली में, उससे पहले आप लोग को इसको कलर कर देना है। और कलर करके उसके बाद इसको छोड़ना है कि एक तंग गली में भाग के छुपे। ठीक, अब इसके बाद से हम लोग को ये राइटिंग बुक करना है, English writing book. English writing book में आज हम लोग करेंगे ये। यहाँ आप लोग डेट दीजिएगा और डेट दे करके उसके बाद से लिखिएगा, इसको बनाइएगा। Join the dots to make standing lines. कह रहा है कि ये जो लाइंस है इसको आप लोगों को सारे डॉट्स को आपस में मिलाना है और एकदम सीधी खड़ी रेखा खींचना है आप सभी बच्चे को, एकदम सीधा सीधा लाइन खींचना है। और थोड़ा भी गड़बड़ होता है तो उसको हम इरेज कर लेंगे। इरेज करके साफ साफ और सुंदर सुंदर लिखेंगे। आप सभी बच्चे अपने पेरेंट्स के पास बैठ करके इसको कीजिएगा। फिर देखिए join the dots to make curves lines. कह रहा है ये कर्व लाइन भी करना है आप लोग को। इससे पहले भी आप लोग पीछे वाले पेज पे किए थे इसी चीज़ को। और फिर आपको कह रहा है join the dots to make curve lines. ये भी लाइन जो है वो भी कर्व लाइन्स है और ये भी कर्व लाइन्स है। दोनों को, ये तीनों को आप सभी बच्चे को करना है। आज का डेट देना है, यहाँ पे डेट दे करके सारे बच्चे को इसको कर लेना है और खूब साफ साफ सुंदर सुंदर करना है। देखिए सारे बिंदु डॉट्स को मिलाना है और मिला करके करना है। सब खूब सुंदर आप लोगों को देखिए बताया हुआ है, बनाया हुआ है, उसी को बस मिलाना है। थोड़ा भी अलग होता है पेंसिल इस दो लाइन से तो आप उसको इरेज कर लीजिएगा और साफ साफ बनाइएगा। अब उसके बाद हम लोग हिंदी शब्द रचना, हिंदी शब्द रचना हम लोग करेंगे। तो शब्द रचना में आज हम लोग हम लोग यहाँ से करेंगे आज च से हम लोग को करना है। च से करना है, क्या है च से? यहाँ डेट लिखिएगा या यहाँ भी आप दिनांक लिख सकते हैं। आज का दिनांक लिखिएगा और आज हम लोग को पढ़ना है। पढ़िए मेरे साथ आप लोग। च से चरखा, छ से छतरी, ज से जहाज, झ से झंडा, य से कुछ भी नहीं, य है खाली, बच्चों बजाओ मिलकर ताली। ये देखिए च से चरखा जो है, पहला लेटर लिखा हुआ है च लिखा, पहला अक्षर लिखा हुआ है च। तो च शब्द को आप लोग को सारे बच्चों को सारे बिंदु को मिलाना है और मिला करके सुंदर सुंदर लिखना है। फिर छ को मिलाना है, सारे बिंदु को मिला करके साफ साफ ये थ्री लाइन दिया हुआ ना, तीन लाइन दिया हुआ, तीनों लाइन में आप सारे बच्चों को लिखना है। और थोड़ा भी अगर अलग होता है लाइन से तो उसको हम लोग इरेज कर लेंगे, साफ करके फिर से उसको लिखेंगे, जिससे बहुत सुंदर राइटिंग आपका हो जाएगा। ये आपकी राइटिंग को ही खूबसूरत करने के लिए दिया गया है और अक्षर पहचानने के लिए। तो आप लोग अपनी मम्मी पापा के पास बैठ करके इसको कीजिएगा और खूब सुंदर से कीजिएगा। आज सैटरडे है, सैटरडे को आप सारे बच्चे कलर बुक करते हैं, इंग्लिश राइटिंग बुक करते हैं, हिंदी राइटिंग बुक करते हैं और घर पे बैठ कर के आप लोग इस सबको कीजिएगा और खूब मन लगा के पढ़ाई भी कीजिए और खूब खुश रहिए, मस्त रहिए और मस्ती कीजिए। Good day.